Welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your crush feelings towards you. आपके क्रश जो हैं, जो आप क्रश रखते हो, वो उनकी किस तरीके की feelings है आपके लिए और वो कितना डीपली आपके लिए फील करते हैं। कुछ love मैसेजेस भी देखेंगे। तो ये जो है एक timeless कलेक्टिव reading है। कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज it is छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पेज ऑफ कप्स, ये पर्सन जो है वो आपको छेड़ते होंगे, टीज करते होंगे या आप उन्हें छेड़ते होंगे, कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो की एनर्जी है। एक लाइट हार्टेडनेस जो है वो आप दोनों के बीच में हँसी मजाक करना, एक अच्छी फ्रेंडशिप कह सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ सॉर्ड्स है। टू ऑफ सॉर्ड्स जो है वो आपकी एनर्जी भी हो सकती है, उनकी एनर्जी भी हो सकती है। मुझे आपकी ज़्यादा लग रही है कि आप जो है वो डिसीजन नहीं लेते हो या फिर जो है लेना नहीं चाहते हो, क्योंकि आप क्रश तो बहुत समय से रख रहे हो, लेकिन ये पर्सन की जो feelings है वो लाइट हार्टेडनेस की है। अब आगे क्या देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है लव लवर्स। ओके, तो यहाँ पे ये एनर्जी है कि जो इस पे आप क्रश रखते हो या जो भी सिचुएशन हो आपकी, रियलिटी में जो है अभी तक किसी ने किसी को कन्फेस नहीं किया है, लेकिन यहाँ पे जो अफेक्शंस है वो यहाँ पे एग्जिस्ट करता है। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। नेक्स्ट देख लेते हैं द हाई प्रीस्टेस। आप लोग जो है टेलीपैथिकली एक दूसरे को एक्सेप्ट करते हो और महसूस भी करते हो कि फ्यूचर में जो है इस तरीके से हो पाएगा, या इंट्यूशन जो है वो ये बोलती है कि हाँ एक लेवल से ज़्यादा जो है आप किसी की केयर करते हो या किसी को पसंद करते हो। इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है द एम्प्रेस और किंग ऑफ कॉइन्स। तो यहाँ पे ये एनर्जी है, आप दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते हो, प्रत्यक्ष रूप से आपने एक दूसरे को नहीं कहा है। मुझे यहाँ पे म्यूचुअल feelings ही लग रही है, क्योंकि आ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक पर्सन जो है वो नॉन इंटरेस्टेड है, इंटरेस्ट दोनों में है, ठीक है, लेकिन एक एक्सेप्ट करना चाहता है, एक एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहता, तो वो वाली एनर्जी है यहाँ पे और feelings दोनों में है। लेकिन एक इंसान के मन में ये है कि मैं परफेक्शन में हो जाऊं कि भाई मेरे पास इतना पैसा हो जाए फिर मैं जो हूँ ये करूँ, या मैं जो हूँ प्रपोज करूँ, या मैं अपनी feelings बताऊँ। अगर मैंने अभी कर दिया तो मेरा जो है पोपट ना हो जाए, या मेरा कोई मजाक ना बनाए, या मुझे जो है कोई नीचा ना दिखाए। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। यहाँ पे हार्ट वर्सेस हेड वाली सिचुएशन है और हेड की ज़्यादा सुनी जा रही है, दिमाग की ज़्यादा सुनी जा रही है, इंट्यूशन को जो है कोई ना कोई निग्लेक्ट कर रहा है। कुछ इस तरीके की सिचुएशन है। रही बात romanticfeelings की, तो वो बहुत ज़्यादा डीपली है, लेकिन जैसे मैंने पहले भी कहा है और बहुत सारी रीडिंग्स में मैं यही कहती हूँ कि अगर आप डिसीजन नहीं लेते हो और एक्शन नहीं लेते हो तो लाइफ जो है वो फिर वहीं पे रुक जाती है। तो वही एनर्जी है, आपको एक्शन लेना पड़ेगा। जो भी डीपली फील कर रहा है, जो कि आप दोनों ही फील करते हो, तो अप्रोच करने में क्या प्रॉब्लम है, तो आपको अप्रोच करना है, डरना नहीं है। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है।
एक ऐसी अट्रैक्शन वाली एनर्जी है कि मतलब क्या बोलूँ, जैसे फिल्मी अंदाज में ये कहा जाता है, हालाँकि फ़िल्मों में ये होता है, रियल लाइफ में कम ही हो पाता है, लेकिन आप जब उस पर्सन के साथ हो तो आपका जो फोकस है वो उसके ऊपर होगा और इस पर्सन का भी फोकस जो है वो आपके ऊपर होगा। मैं दोनों के तरीके से इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि म्यूचुअल feelings यहाँ पे मैं महसूस कर रही हूँ। और बाकी लोग जो जो लोग आसपास हैं, ऐसा नहीं है कि आप उन्हें बिल्कुल भूल गए हो, लेकिन उस समय के लिए, उस सिचुएशन के लिए या उस मिनट के लिए आप लोग जो है वो भूल जाते हो। तो ऐसी एनर्जी है, जब इस तरीके का अट्रैक्शन हो तो फिर जो है स्टेप्स लेने चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या आ रहा है। सिक्स ऑफ़ कप्स है, तो यहाँ पे ये जो है मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आप लोगों की एक डीप बॉन्डिंग है, फ्रेंडशिप है। जैसे कि कैसे कहूँ मैं, आ, जैसे लड़के लड़के हैं, मैं मतलब उस तरीके के रिलेशनशिप की बात नहीं कर रही हूँ, जैसे लड़के लड़के हैं तो वो एक दूसरे के गले में हाथ डाल लेते हैं, भाई भाई बोलते हुए, तो बहुत लंबी जो एक फ्रेंडशिप हो जाती है तो उसमें इसी तरीके का रिलेशनशिप आ जाता है। तो ये यहाँ पे वो है। अब आपका जेंडर चाहे जो भी हो, जिस चीज़ में भी आप बिलीव करते हो, लेकिन यहाँ पे ये एनर्जी है कि आप लोगों के बीच में एक बॉन्डिंग बहुत अच्छी है और लाइट हार्टेडनेस है। आप उनके जो है वो डबल मीनिंग जोक समझ जाते हो, वो आपके समझ जाते हैं, कुछ इस तरीके की एनर्जी है। तो फिर आपको दोनों को ही जो है वो स्टेप्स लेने की यहाँ पे जरूरत है, कुछ ऐसी एनर्जी आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए सेवन ऑफ़ वॉन्ड्स आया है। तो सेवन ऑफ़ वॉन्ड्स जो है वो गार्डिंग एनर्जी है। बहुत ज्यादा अपने आप को प्रोटेक्ट रख रहे हो या ये सोच रहे हो कि भाई मुझे किसी से feelings को कैच नहीं करना है, या फिर जो भी आपका डिफेंस मैकेनिज्म हो अपने आप को हर्ट से बचाने के लिए, जो भी रीजन हो सकता है आपका, तो उस वजह से जो है जो प्रोटेक्शन वाली भावना है, ये टू ऑफ़ सॉर्ड्स वाली भी यही एनर्जी है कि हार्ट स्पेस को बहुत ज्यादा प्रोटेक्टेड रख रहे हो, तो उससे जो है वो पॉजिटिव भी होता है, इवन नेगेटिव भी होता है। तो आपको ही डिसीजन लेना है कि आपको रिस्क लेना है या नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप पास्ट के बारे में बार बार सोच सोच के परेशान होते रहोगे तो वो चीज़ भी जो है आपको नुकसान ही करेगी। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स आया है। एक्शन लेने को कहा जा रहा है, न्यू बिगनिंग के लिए कहा जा रहा है। आपको इंट्यूशन जो है वो ये कह रही होगी कि आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, लेकिन आप जो है वो अपने आप को रोक रहे हो, खासकर ये पर्सन जो है वो अपने आप को रोक रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जजमेंट है, रियलाइजेशन है उन्हें कि वो आपको पसंद करते हैं और आपको उस तरीके से पसंद करते हैं, एज ए पार्टनर पसंद करते हैं, और आप में वो सब क्वालिटीज वो देखते हैं कि आप जो है हर तरीके से, ये नहीं कह सकते कि कोई भी मतलब कमी नहीं निकाल सकते, आप वर्किंग में भी अच्छे हो, आप बोलने में भी अच्छे हो, आपकी अपीयरेंस भी अच्छी है, आपकी वैल्यूज भी हैं, सब कुछ है। तो वो चीज़ जो है वो इस चीज़ को निग्लेक्ट नहीं करना चाहते, अपने आप को थोड़ा सा कम आंक रहे हैं आपके सामने। तो मैं बस इतना ही कहूंगी कि दोनों को ही जो है वो सोचना है, समझना है, इस फ्रेंडशिप को या इस कनेक्शन को या इमोशनल अटैचमेंट को जो है एक नाम देना है और आगे बढ़ना है। लास्ट में आ रहा है क्वीन ऑफ कॉइन्स है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, ये पर्सन की जो फेमिनिन और मैस्कुलिन एनर्जी है वो दोनों ही जो है काफी ज्यादा बैलेंस्ड है और इस तरीके से जो है आप दोनों को महसूस करना है कि आप लोग एक दूसरे के लिए हो और एक हमेशा रहोगे, एक फ्रेंडशिप की तरीके से, एक अफेक्शन की तरीके से। और लास्ट में आ रहा है एस ऑफ कप्स आया, तो यहाँ पे यही चीज़ है कि अफेक्शन ऑलरेडी है, romanticfeelings ऑलरेडी है, एक्शन लेने की ज़रूरत है। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। चलिए देख लेते हैं कुछ love मैसेजेस मैं देखना चाहूंगी। I want to steal you from this world, तो वो जो है आपको चुराना चाहते हैं इस तरीके से। नेक्स्ट आ रहा है I see you in future, future में वो देखना चाहते हैं आपको। नेक्स्ट आ रहा है honeymoon, this is the one. Next आ रहा है सपोर्टिव, तो आप लोग एक दूसरे के लिए सपोर्टिव भी हो गए, इसी तरह की feelings है आप लोगों के बीच में। नेक्स्ट आ रहा है I miss your smell talk smile, तो इतना ज़्यादा अफेक्शन है आप लोगों के बीच में कि आ, वो पर्सन जो है वो आपकी स्माइल को, आपकी स्मेल को, आपकी बातचीत को जो है वो मिस करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है no one ever made a difference buying by being like everyone else, तो यहाँ पे यही चीज़ है कि डिफरेंस जो है वो ये कोई और नहीं क्रिएट कर पा रहा, आप दोनों ही एक दूसरे के लिए संपूर्णता में देखते हो एक दूसरे को। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पे love आया है तो इसमें कोई मतलब गुंजाइश नहीं है कि love नहीं है या कोई और सिचुएशन है या कॉम्प्लिकेटेड या टफ love है, नहीं, बिल्कुल नहीं। feelings के मामले में बिल्कुल साफ है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एरोप्लेन आया है, तो एरोप्लेन जो है वो एक ट्रैवल को भी दिखाता है। आप लोग ट्रैवल करना चाहते हो एक दूसरे के साथ या कुछ ना कुछ ट्रैवल के बेसिस पे आप दोनों की लाइफ में कुछ ऐसा हुआ होगा जो आपके लिए मेमोरी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जो है हैमर आया है, तो हैमर जो है वो यूजुअली कील को ठोकने के लिए या ये कह सकते हैं कि एक सपोर्ट के लिए या चीज़ों को फिक्स करने के लिए चाहिए होता है, या जो भी सपोर्ट है कि आपको जो है लाइफ इजी हो जाए उसके लिए है, तो आपको एक्शन लेना है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर है, ये वही चीज़ है कि चैलेंजेस को फेस करना है और उसको से भागना नहीं है, अपनी फीलिंग से भागना नहीं है, उसको एक्सप्रेस करो, उसके लिए जो है काम करो और आगे बढ़ो, तो ऐसी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ love सॉन्ग। पहला आ रहा है दिल दीवाना मैंने प्यार किया। नेक्स्ट आ रहा है मैया मैनू, जर्सी मूवी का है, देख लेना कौन सी है। नेक्स्ट आ रहा है कितने बेचैन होके, और एक और है बोलना हल्के हल्के। तो इस तरीके के गाने जो है आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की feelings जो है वो आपके लिए फील करते हैं। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.